नर्सिंग पूर जिले से खबर है जहां ग्राम रोजगार सहायक सचीव संगठन ने गुरुवार को अपने विभिन मांगो को लेकर मुख्य मंदरी के नाम कलेक्टर को ग्यापन सौपा रोजगार सहायक सचीव संगठन के जीला द्यक्ष ने बताया कि हम पिछले 12 सालों से अपने नियमिती करण की मांग को लेकर कई बार ग्यापन दे चुके हैं सरकार द्वारा लगतार रोजगार सहायक सचीव पर दबाव बनाया जा रहा है जैसे पिछले तीन महीने रोजगार सायक सचीवों ने काम के अत्यादिक दबाव के कारण अपनी जान दे दी हम सरकार से अनुरूद करते हैं कि किर्पया हम पर अत्यादिक दबाव ना डले नर्सिंगपूर से चंदरशेखर मालविय की रिपूर आज भारी संक्या में आप लोग कलेकर आए किस मांग को लेकर आए और एक पिछले महीने में हमारे तीन साथी ऐसे हैं धारजले में बलवानी में और अपना ये सीहोर में जो एक महीने अत्यादिक कारे के दबाव में आकर उन्होंने आत्मत्या की यही कहना चाहते हैं, हम और अच्छदिकारी उसे भी यही निविदन करना चाहते हैं हमारी जो साथी हैं, उनके साथ इतना दबाव और इतने अत्यादिक कारे के बोज़ के नीचे ना डाले तो उन्होंने अपनी जीवन ली necesita को समाःत करना पड़े सबी से निवीदन है और हम यही चाहते हैं कि हमाई जो बारा बरसों की मंगत मांगे हैं उनको पूर्ण किया जाए